गुड मॉर्निंग स्कॉलर्स आज हम हिंदी व्याकरण में वाक्यांशों के लिए एक शब्द पढ़ने जा रहे हैं। वाक्यांश मतलब पूरे वाक्य के कुछ अंश, यानी कि छोटे छोटे पार्ट्स। तो वाक्यांशों के लिए एक शब्द किसे कहते हैं और वो सब क्या होते हैं, आज वो हम पढ़ेंगे। लंबी चौड़ी बात को छोटा जो कर पाता है, वाक्यांश के लिए एक शब्द वही तो कहलाता है। जब हम बड़ी सी बात को, बहुत लंबी चौड़ी बात को अगर हम एक ही शब्द में कह दें तो उसे हम कहते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द। उदाहरण, शंभुनाथ पेड़ पे पौधों की देखभाल करता है। तो पेड़ पौधों की देखभाल करता है, इतने सारे शब्द बोलने पड़ रहे हैं। तो उसकी जगह पर हमने एक शब्द का प्रयोग किया, वह है माली, कि शंभुनाथ माली है। शंभुनाथ पेड़ पौधों की देखभाल करता है। तो जो पेड़ पौधों की देखभाल करने वाला हुआ, उसे हम क्या कहेंगे? माली। भाषा को सरल, सुंदर व प्रभावशाली बनाने के लिए कई शब्दों या वाक्यांशों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग किया जाता है। समय से संबंधित वाक्यांशों के लिए एक शब्द अलग अलग प्रकार के होते हैं। पहला है समय से संबंधित, हर दिन होने वाला, उसे हम क्या कहते हैं? दैनिक। हर दिन होने वाला दैनिक। सप्ताह में एक बार होने वाला, सप्ताह मतलब वीक, वीक में एक बार होने वाला साप्ताहिक। वर्ष में एक बार होने वाला वार्षिक, जैसे वार्षिकोत्सव यानी कि एनुअल फ़ंक्शन, जो वर्ष में एक बार हो उसे हम क्या कहते हैं? वार्षिक। व्यवसाय से संबंधित यानी कि प्रोफेशन से रिलेटेड, खेतों में काम करने वाला, जो खेतों में काम करता है उसे क्या कहते हैं? किसान या कृषक। बीमारों का इलाज करने वाला, बीमारों का जो इलाज करता है उसे क्या कहते हैं? डॉक्टर। लकड़ी का काम करने वाला, लकड़ी का जो सामान बनाता है उसे क्या कहते हैं? बढ़ई यानी कि कारपेंटर, जो लकड़ी का सामान बनाता है।
कपड़े सिलने वाला दर्जी यानी कि टेलर। गाना गाने वाला, जो गाना गाता है उसे क्या कहते हैं? गायक। गाना गाने वाले को बोलते हैं गायक यानी कि सिंगर। सेना में काम करने वाला सैनिक, सोल्जर। सेना में जो काम करते हैं उसे क्या कहते हैं? सैनिक, सोल्जर। अब कुछ वाक्यांश प्रकृति से संबंधित हैं। प्रकृति मतलब नेचर, जैसे सूर्य का निकलना तो उसे कहते हैं सूर्योदय, सनराइज। जब सूर्य निकलता है तो उस समय को हम क्या कहते हैं? सूर्योदय। और सूर्य का अस्त होना यानी कि सूर्यास्त, सूर्यास्त यानी कि सूर्य का अस्त होना, सूर्यास्त, सनसेट। अगला है जल में विचरण करने वाला। विचरण मतलब घूमना, जो जल में रहते हैं, विचरण करते हैं, उसे कहते हैं जलचर। जैसे मछली, मछली पानी में रहती है तो वह जलचर है। मछली जलचर है मतलब मछली पानी में रहती है। नभ में विचरण करने वाला, जो नभ में रहता है, नभ मतलब गगन, आसमान, तो उसे कहेंगे नभचर, जैसे पक्षी। अब है विविध। विविध मतलब अलग अलग तरह के, जैसे परिश्रम करने वाला परिश्रमी, तो उसी तरह से हो सकता है आलस करने वाला आलसी। जो सदा सत्य बोलता हो, जो हमेशा सच बोलता हो, उसे कहते हैं सत्यवादी। सत्यवादी। जो अपने देश का हो स्वदेशी, और जो दूसरे के देश का हो उसे क्या कहेंगे? विदेशी। तो जो अपने देश का हो स्वदेशी और जो दूसरे के देश का हो उसे विदेशी। जहाँ पुस्तकें रखी जाती हैं, जहाँ बहुत सारी पुस्तकें होती हैं, उसे क्या कहते हैं? पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी, जहाँ पे बहुत सारी पुस्तकें होती हैं। जहाँ पशु पक्षी रखे जाते हैं, बहुत सारे बर्ड्स एनिमल जहाँ पे होते हैं, उसे क्या कहते हैं? चिड़ियाघर, जू, जहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स बर्ड्स देखने को मिलते हैं। तो बच्चों, अब आपको वाक्यांशों के लिए एक शब्द समझ में आ गया। आपको इसके नोट्स नोटबुक में कंप्लीट करने हैं।